वैश्विक Heartfulness संस्थान के तत्वावधान में विश्व के लगभग एक सौ साठ देशों में श्री रामचंद्र मिशन sahajmarg द्वारा स्थापित पाँच हजार से अधिक केंद्रों पर आध्यात्मिक गुरु परम पूज्य श्री पार्थ सारथी राजगोपालाचार्य जी का पिचानवां जन्मोत्सव मनाया गया। ये भव्य समारोह संस्थान के अध्यक्ष परम पूज्य daaji महाराज डॉक्टर कमलेश पटेल जी की अध्यक्षता में Hyderabad स्थित विश्व हेडक्वार्टर Kanha Shantivanam में विश्व भर से आए चालीस हजार से अधिक आध्यात्मिक जिज्ञासुओं की उत्साहपूर्ण सहभागिता के साथ मनाया गया।
इस अवसर पर इतनी बड़ी संख्या में सभी केंद्रों पर अभ्यासी पहुंचे, लेकिन सबसे ज़्यादा अभ्यासियों का उत्साह देखने को मिला वह था Hyderabad का Kanha Shantivanam, जहां लगभग पचास हजार लोग पहुंचे, वहां रुके और तीन दिन के कार्यक्रम के विभिन्न गतिविधियों में उन्होंने भाग लिया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि श्री पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जी, जो कि संपूर्ण विश्व में प्रख्यात बांसुरी वादक कहलाते हैं, उन्होंने राग पुरिया कल्याण और यमन में रचनाएं प्रस्तुत की और इस समारोह को एक भव्यता प्रदान की।
दिनांक तेईस, चौबीस व पच्चीस जुलाई को कान्हा में आयोजित इस आध्यात्मिक कार्यशाला में पंडित हरिप्रसाद चौरसिया जी ने प्रेमपूर्ण, आनंदपूर्ण व दिव्यतापूर्ण बांसुरी वादन द्वारा आध्यात्मिक जिज्ञासुओं के दिलों को छू लिया। पूज्य daaji ने उपस्थित सहभागियों को एवं विश्व भर में ऑनलाइन प्रसारण के माध्यम से लाखों लोगों को प्रातः साढ़े छह बजे, ग्यारह बजे एवं सायकालीन साढ़े पाँच बजे हृदय आधारित ध्यान पद्धति की प्रभाविता का अनुभव कराया। ऐसा लगा मानो चारों ओर दिव्यता व प्रेम की बारिश हो रही है और सभी भीतर तक इसमें भीग गए हों जैसे। यौगिक प्राणाहुति के सतत संचरण के माध्यम से सभी प्रेम व दिव्यता के अनुभव में गोते लगाने लगे।
इस समारोह में डॉक्टर कमलेश पटेल जी ने सभी को शुभकामना देते हुए अभ्यास के महत्व को स्थापित किया और बताया कि जैसे पंडित जी बचपन से रागों का अभ्यास कर रहे हैं, उसी प्रकार आध्यात्मिक साधकों में भी उत्कृष्टता को प्राप्त करने के लिए अभ्यास की नियमितता आवश्यक है। daaji ने सभी अतिथियों को माल्यार्पण कर स्वागत किया और उन्हें बताया कि पंडित श्री हरिप्रसाद जी हमारे गुरुदेव के भी पसंदीदा कलाकारों में से एक थे।
इस अवसर पर राग पुरिया कल्याण की विशेषता को साझा करते हुए बताया कि यह मधुर राग सृष्टि की पुनर्रचना के समय महत्वपूर्ण भूमिका निभाने की योग्यता रखता है। विश्व भर से आए अभ्यासी भाई बहनों ने एक पारिवारिक माहौल में प्रेम, शांति एवं भाईचारे के साथ पूर्ण अनुशासन में रहकर तीन दिवसीय दिव्य ध्यान का आनंद लिया। गौरतलब है कि बारह सौ एकड़ में फैले वृक्षों से आच्छादित Kanha Shantivanam में एक लाख क्षमता वाला विश्व का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र है, जिसका उद्घाटन महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दो हज़ार बीस में मिशन की पचहत्तरवीं वर्षगांठ के अवसर पर किया था। जैसा कि हम सब जानते हैं कि रामचंद्र मिशन या sahajmarg की स्थापना उन्नीस सौ पैंतालीस में पूज्य Babuji महाराज द्वारा अपने समर्थ आदि गुरु श्री रामचंद्र जी महाराज की याद में की गई थी। वर्तमान में संस्थान ने फॉरेस्ट बाय Heartfulness प्रोजेक्ट के माध्यम से सघन वृक्षारोपण अभियान की आधारशिला रखी है। इसके अंतर्गत टिश्यू कल्चर लैब के माध्यम से लुप्त प्राय वृक्षों की प्रजातियों का संरक्षण किया जा रहा है। इसके साथ ही आगामी बारह से चौदह अगस्त को यहां अंतर्राष्ट्रीय यूथ समिट का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें लगभग एक सौ तीस देशों के यूथ राइजिंग विद काइंडनेस कार्यशाला के माध्यम से जीवन कौशल एवं स्वस्थ योग आधारित जीवन शैली पर चिंतन व मनन करेंगे। यह कार्यक्रम हर्षोल्लास के साथ एवं नव संकल्पों के साथ मनाया जाता है। आज के लिए इतना ही। आगे की कड़ी में हम फिर हाजिर होंगे राइजिंग विद काइंडनेस कार्यशाला की रिपोर्ट एवं पूज्य daaji महाराज डॉक्टर कमलेश पटेल की जन्मोत्सव समारोह की झलकियों के साथ। आप सभी का बहुत बहुत आभार। Heart Beats की शुभकामनाएं। धन्यवाद। Thank you.